नमस्ते ट्रेडर्स, एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत स्वागत है। चलिए देख लेते हैं आज क्या प्राइस एक्शन रहा था और कल कैसी मूवमेंट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं bank Nifty और निफ्टी से। तो यहाँ पर आप देखोगे आज भी एक बहुत ही छोटी रेंज में मार्केट क्लोज हो गया और इस छोटी रेंज में मतलब गैप अप ओपन हुआ था, रेजिस्टेंस के आसपास ओपनिंग मिली, वहाँ से सेल ऑफ आया, फिर यहाँ पे गैप फिलिंग हुई, मार्केट ने एक बेस बनाया, ऊपर की तरफ निकला और फिर यहाँ पर मार्केट फाइनल टाइम में मतलब जब ऊपर की तरफ लास्ट क्लोजिंग होने वाली थी तो उस टाइम एक ऊपर का रैली इसने दिखाया था। बट कुल मिला जुला के एक बहुत ही छोटी रेंज सौ डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास, मतलब जो कल रेंज बनी थी उससे भी एक छोटी रेंज हमें देखने को मिली है। तो अभी ये क्लियर है कि जो मार्केट में पीरियड चल रहा है वो ऑप्शन बायर के लिए उतना ज़्यादा अभी फ्रूटफुल नहीं होने वाला है क्योंकि मूवमेंट्स कम आ रहा है। तो यानी अभी ऑप्शन सेलर का टाइम चल रहा है, सबका टाइम आता है, साइकिल ऐसे ऐसे चेंज होते रहता है। ठीक है, मैं आपको एक ज़रूरी चीज़ दिखाता हूँ। जो ये साइकिल वाली प्रॉब्लम हो रही है ना, अगर आपको लग रहा है कि कहीं ये परमानेंट तो नहीं है, मार्केट में क्या हो गया, कैसे काम चलेगा, तो यहाँ पर मैं आपको एक वोलेटिलिटी साइकिल एक्सप्लेन कर, करता हूँ। एक इंडिकेटर होता है जिसको हम एटीआर कहते हैं। एटीआर पता है क्या होता है? एटीआर का फुल फॉर्म होता है एवरेज ट्रू रेंज। ये बेसिकली एक तरीके से रेंज बना बता देता है कि मार्केट में ट्रू रेंज कितना बन रहा है, कितने पॉइंट की मूवमेंट है मार्केट में, कितने पॉइंट की वोलेटिलिटी है यहाँ पे। तो अगर मैं यहाँ पर इंडिकेटर ऐड करता हूँ एटीआर में, और जो टाइम फ्रेम है वो मैं डेली कर लेता हूँ, यहाँ पे जो टाइम फ्रेम है वो डेली करता हूँ ताकि मैं आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। तो आप ये चार्ट देख रहे होगे, ये मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो एटीआर इंडिकेटर है मैंने उसको बड़ा कर लिया और आप देखो यहाँ 2021 से लेके थोड़ा और पीछे का और छोटा कर देते हैं, <coughs> यहाँ से देखते हैं तो आपको ये क्लियरली जो ये स्पाइक दिख रहा होगा, ये स्पाइक ऑफ कोर्स जब कोविड का फॉल आया था फिर रिकवरी आया वहाँ का है। तो ये जितना ऊपर है ना ये उतना वोलेटिलिटी बता रहा है। जैसे इस जगह पे देखो तो उस समय bank Nifty का जो एवरेज रेंज पहुंच गया था वो 1600 पॉइंट के आसपास पहुंच गया था, यानी डेली की जो कैंडल्स बन रही है वो 1600-1700 पॉइंट एवरेज की बन रही थी। तो ये जब पीक था। और अगर आप एवरेज वैल्यू देखोगे तो एवरेज बीच का कहीं निकाले तो ये एवरेज वैल्यू निकलता है bank Nifty की जो वोलेटिलिटी है 700-800 पॉइंट के आसपास हमें एवरेज कैंडल देखने को मिल जाती है। किसी दिन 1200 दिखेगी, किसी दिन 400-300 दिखेगी, तो ये एवरेज वैल्यू है। बट अगर आप अभी देखोगे, अभी ये जो एटीआर है, अभी ये एटीआर कहाँ पहुँच चुका है, ऑलमोस्ट 400-500 के आसपास पहुँच चुका है। आप देखोगे ये लेवल मार्केट कितने साल बाद यहाँ पर आ रहा है। एक बार यहाँ पर आया था 2020 के टाइम, उसके बाद मार्केट एक बार भी इतने लो को नहीं टच किया। मार्केट 600-500 के आसपास रहता था बट इतना नीचे नहीं आता था। तो अभी वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा कम हो गई है, मतलब रेंज बहुत छोटा हो गया है। बट ये चीज़ निराश करने वाली नहीं है क्योंकि अगर हम हिस्ट्री को देखें तो हमें ऐसे मूवमेंट्स देखने को मिले हैं। यहाँ पर आप ही देखो वोलेटिलिटी राइज करती है, वोलेटिलिटी डिक्रीज करती है। तो मतलब आप मान लो एक तरीके से जो ये वाला जोन है, ये सारा जो जोन है ना, ये है ऑप्शन बायर का जोन, और ये जो नीचे वाला जोन है ये नीचे वाला जोन जो है वो ऑप्शन सेलर का जोन है। तो कभी ऑप्शन सेलर पैसा कमाता है, कभी ऑप्शन बायर पैसा कमाता है। तो अभी ऑप्शन सेलर के पैसे कमाने की बारी है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि मार्केट अब ट्रेडेबल ही नहीं रहा, Bank Nifty में बहुत बड़े स्ट्रक्चरल चेंजेस आ रहे हैं, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मार्केट में फिर मोमेंटम आएगा और वो अच्छा मोमेंटम आएगा दोबारा से। देखो इस समय अगर हम टेक्निकली भी समझना चाहें ना कि क्यों मार्केट स्लो हो गया, तो उसका एक <coughs> सिंपल रीज़न यही है कि मार्केट ने अपने हाइज को ब्रेक किया, ऑल टाइम हाई को। खासकर Bank Nifty ज़्यादा शांत है, Bank Nifty ज़्यादा शांत है क्योंकि ऑल टाइम हाई ब्रेक किया है, तो फर्दर टारगेट्स क्लियर नहीं हो पा रहे हैं। तो इस समय भी हमें टेक्निकली ही अप्रोच करना चाहिए और इस बात को दिमाग में नहीं रखना चाहिए कि ऐसा ही मार्केट हमेशा रहेगा। देखो आज मार्केट पूरा साइडवेज था तो आज मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया। मैं निफ्टी में ट्रेड की प्लानिंग कर रहा था बट निफ्टी में नहीं ट्रेड लिया मैंने, क्योंकि निफ्टी में उतनी आदत नहीं है ट्रेड करने की। तो Bank Nifty प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट है अभी, तो यहाँ पे साइडवेज था तो मैंने आज कोई भी यहाँ पर ट्रेड प्लान नहीं किया है। बाकी मैंने जो एनालिसिस वाली वीडियो थी वहाँ ही हमने डिस्कस किया था कि ये लेवल एज ए सपोर्ट काम कर सकता है। तो यहाँ कहीं से अगर ऊपर ओपन होकर इधर आता है तो हम एक बाउंस देख सकते हैं। बाकी इस लेवल से भी बाउंस हमें देखने को मिल सकता था। तो दोनों जगह बाई ऑन डिप्स का ही मार्केट है अभी, खासकर Bank Nifty. अगर आप देखोगे बड़े टाइम फ्रेम पे तो यहाँ पे मैं Bank Nifty दिखाऊँ तो Bank Nifty में कुछ ऐसा पैटर्न बन रहा है। ये पैटर्न कौन सा है? ट्रायंगल पैटर्न है। तो टॉप पे जाके ट्रायंगल पैटर्न बनता है तो जनरली मतलब 70-80% टाइम इसे कॉन्टिन्यूएशन पैटर्न ही कहा जाता है। कॉन्टिन्यूएशन मतलब ऊपर की तरफ निकल जाना चाहिए इसे। बट अगर ये नीचे की तरफ भी ब्रेक करता है तो फिर यहाँ भी कोई बात नहीं, नीचे भी हमें एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिलेगा। अब निफ्टी की बात कर लेते हैं। अगर यहाँ हम निफ्टी में देखेंगे तो निफ्टी में कंसिडरेबली अगर आप दोनों को कंसिडर करोगे या रिलेटिवली आप देखोगे तो एक अच्छी मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिली है। मॉर्निंग में मार्केट नीचे आता है, थोड़ा यहाँ नीचे आता है और इस रेंज का ब्रेकआउट करता है। पहला कैंडल रेड बना था, नीचे की तरफ आता है, कुछ सेलर्स वगैरह जिनको लगा होगा रेंज ब्रेकआउट हो गया, रेंज ब्रेकआउट हो गया नीचे की तरफ, फिर यहाँ से रिवर्स करके एक अच्छा मूवमेंट मॉर्निंग में देता है, फिर यहाँ पे कंसोलिडेट होता है और उसके बाद फिर एक और अच्छा जो को क्लोजिंग टाइम में एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिलता है। बट इस सब टाइम पे ब्रेकआउट ट्रेड करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। क्यों डिफिकल्ट हो जाता है? क्योंकि मार्केट यहाँ भी ब्रेकआउट शो कर रहा था, यहाँ भी ब्रेकआउट शो कर रहा था। वैसे आप टेक्निकल फॉलो करोगे तो फोर्थ टाइम ब्रेकआउट की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, बट क्योंकि यहाँ पे हमारे बैक ऑफ द माइंड ये चीज़ है कि मार्केट साइडवेज है, तो साइडवेज मार्केट में जनरली जो ब्रेकआउट होते हैं वो ट्रैप्स होते हैं। तो ऐसे सब मूवमेंट्स को भी ना हम पूरी तरीके से कैपिटलाइज नहीं कर सकते। बट अगर आप देखोगे 15 मिनट का चार्ट है तो यहाँ पे कुछ कैंडल स्टिक्स आपको दिखे थे, एक बुलिश एंगल्फिंग कैंडल बनी थी, तो एक छोटे क्वांटिटी से इन सब जगहों पर एंटर किया जा सकता है। यहाँ पर भी रेंज का ब्रेकआउट हो, एक इनसाइड कैंडल भी थी, तो यहाँ का स्टॉप लॉस लगा के एक एंटर किया जा सकता है। एक चीज़ आप कर सकते हो इस रेंज में कि अगर आप ट्रेड ले भी रहे हो तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा कंसिडरेबली बड़ा रखिए। यहाँ पे क्यों बड़ा रखिए? क्योंकि अगर आप इस छोटे से जोन में और छोटा स्टॉप लॉस लगाएंगे तो मल्टीपल टाइम एंट्री एग्जिट हो जाएगी, क्योंकि ऑफकोर्स मार्केट ऐसे ही मूव कर रहा है यहाँ पे।
तो अगर स्टॉप लॉस फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ कहीं बाइंग करते, यहाँ कहीं बाइंग करते और आप स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा रखते यहाँ पे, देखो अगर आप बाकी दिनों से कंसिडर करोगे तो कोई ये बड़ा स्टॉप लॉस नहीं है, बट क्योंकि अभी रेंज छोटी बन रही है तो हो सकता है स्टॉप लॉस आपको बड़ा लगे। पर अगर आप थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस रखोगे तो प्रोबेबिलिटी ये है कि मार्केट थोड़े देर रुक के आपके फेवर में चले जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और एक ज़रूरी बात यह कि अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो तो अभी एट द मनी या इन द मनी पे ही स्टिक रहिए, अभी ज़्यादा आउट ऑफ द मनी मत जाए। ज़्यादा आउट ऑफ द मनी जाने से क्या दिक्कत है कि मार्केट रेंज में अगर एक डेढ़ घंटे फंसता है तो थोड़ा डी के हमें ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो ओ टी एम बाई करना गलत नहीं है, ओ टी एम बाई करना बहुत अच्छा है। मैं भी बहुत बार कहता हूँ लोगों को कि अगर आपके पास पैसा कम है, आप रिस्क मैनेज करना चाहते हो, ओ टी एम बाई करो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। असल में रियलिटी है ओ टी एम में रिटर्न ज़्यादा मिलता है, बट वो कब होता है जब मार्केट में मूवमेंट्स आ रही हो थोड़ी, जब मार्केट इतना साइलेंट हो तो उस केस में हमें out of the money premium नहीं बाई करना चाहिए। आजकल एट द मनी या इन द मनी में रहिए, आप इन द मनी भी यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। कल के लिए क्या prediction है वो देख लेते हैं। <coughs> ये वैसे Fin Nifty का चार्ट है, Fin Nifty में भी आप प्लान कर सकते हो। Fin Nifty को भी मैं इंक्लूड करूँ या ना करूँ, क्योंकि मैं ट्रेड नहीं करता, मैं bank Nifty को ट्रेड करता हूँ, निफ्टी को ट्रेड कर, निफ्टी को देखता हूँ, बट Fin Nifty भी बहुत लोग कर रहे हैं तो मैं सोचा मैं भी इंक्लूड कर ही लेता हूँ, मतलब मेरी एनालिसिस में इंक्लूड कर लेता हूँ, वीडियोज़ में करूँ या ना करूँ वो आप बता दीजिएगा। वैसे यहाँ पे सपोर्ट था, ट्यूसडे को इसकी एक्सपायरी होती है, पूरा कंप्लीटली साइडवेज क्लोज हुआ है, मतलब यहाँ मॉर्निंग में उठते स्ट्रैडल स्ट्रैंगल कुछ आप बना लो, प्रीमियम लास्ट में ज़ीरो हो जाएगा, आपका अच्छा खासा प्रॉफिट आपके जेब में चले जाएगा। अब यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं तो कल के दिन क्या पॉसिबिलिटी है। पहले एक चीज़ आप नोटिस करो, मार्केट में ये वाला पैटर्न दिख रहा था, यानी यहाँ पे मार्केट में हमें लोअर लो लोअर हाई का पैटर्न दिख रहा था, बट मार्केट इस दो दिनों में उसको कम्प्लीटली चेंज कर चुका है। यहाँ से आप देखो एक भी प्रीवियस लो <coughs> अगर आप देखोगे जो मेजर लोज हैं वो कोई ब्रेक नहीं हुए हैं यहाँ पे, मतलब मार्केट एक स्ट्रेंथ शो कर रहा है। स्ट्रेंथ मतलब ऊपर गया, रीटेस्ट किया ब्रेकआउट का और अब फिर ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है, एक प्राइस एक्शन ऐसा। अब देखो ये ऊपर जा भी रहा है, अगर आप प्रैक्टिकली देखो दिन भर घूम के क्लोजिंग ऊपर, दिन भर घूम के क्लोजिंग ऊपर कर रहा है, मतलब ये स्लो एंड जो धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, बट वो धीरे धीरे वाला एरिया हमारे लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि हमको थोड़ा मोमेंटम चाहिए होता है। बट यहाँ पर कल के दिन अगर मार्केट देखो इस रेंज में दोबारा ओपन होता है और यहाँ से ब्रेकआउट देता है तो हम दोबारा बाइंग की प्लानिंग करेंगे। यहाँ पे सिमिलर है, यहाँ पे बाइंग की प्लानिंग करना, नीचे से ट्रेंड लाइंस वगैरह आ रही है बट इस ट्रेंड लाइन पे सेल करना थोड़ा ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएगा। तो अगर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेक डाउन आता है नीचे की तरफ तो नीचे के लेवल से अगर ये ट्रैप हो जाता है यहाँ पे तो हमें एक बाइंग का मौका, मौका मिल सकता है। बट यहाँ पर सेलिंग थोड़ा रिस्की है अभी, सेलिंग के लिए हम थोड़ा नीचे इस लेवल के आसपास इसके नीचे प्रीफर कर सकते हैं, यहाँ पर एक एग्रेसिव एंट्री कर सकते हैं हम, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन बहुत पहले से आ रही है तो इसका ब्रेकडाउन भी एक फास्ट मूव हमें दे सकता है। इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा सेलिंग के लिए। बट अगर आप बाइंग करना चाहते हो तो ये जो हमारे पास 42,500 का जो लेवल है ना, ये यहाँ पे 42,500 का लेवल ये है। तो अगर ओपनिंग के ओपनिंग में ऐसे ब्रेक करने लगता है इसको, उसके बाद साइडवेज एक इनसाइड कैंडल बनती है 15 मिनट में, या थोड़ा नीचे रिट्रेस करता है 5 या 1 मिनट में, और रिट्रेसमेंट के बाद हम फिर एक बाइंग कर सकते हैं, बट टारगेट यहीं कहीं का रखेंगे। और जनरली जो यहाँ पे मूवमेंट बढ़िया आएगा अगर एक बार इसके ऊपर क्लोज कर दे मार्केट, अगर कोई कैंडल इसके ऊपर क्लोज दे दे, यहाँ पे ऐसे जाके क्लोज दे दे डेली कैंडल, और उसके बाद अगली कैंडल सस्टेन करते हुए ऊपर जाए, अगली कैंडल दोबारा नीचे आ जाएगी तो अगेन ये ट्रैप हो जाएगा, यहाँ हमें नहीं ट्रेड करना है। बट अगर सस्टेन करते हुए दोबारा ऊपर की तरफ जाने लगती है तो फिर यहाँ पर हम ट्रेड कर सकते हैं। <coughs> ये हमारे लिए अच्छा मौका बन सकता है। अगर अभी मार्केट स्लो है वो तो हमें दिख रहा है, तो जब भी हम एंट्री करें ये ध्यान रखिए कि टारगेट वन आपका छोटा होना चाहिए, स्मॉल होना चाहिए, और टारगेट टू टारगेट थ्री भी डिसाइड कर लीजिए कि इन द केस अगर मार्केट मोमेंटम पकड़ लेता है तो फिर आप रुक सको, ठीक है। इतना दिन मार्केट रुका हुआ था तो छोटे-छोटे जो भी लॉसेस हुए होंगे आप एक दिन में कवर कर सकते हो। तो यहाँ पे ओवर ट्रेडिंग नहीं करनी और जो छोटे-मोटे लॉस हैं वो बड़े आराम से कवर हो जाएंगे। मार्केट जैसे ही मूव करेगा आपको पैसे दे देगा वो, उसकी चिंता नहीं है। बट इसमें ओवर ट्रेडिंग करके साइकोलॉजी, माइंडसेट और कॉन्फिडेंस मत ख़राब करिएगा, बस इन तीन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। बाकी ट्रेडर्स, जो एक दिसंबर से हमारा बैच फाइव स्टार्ट होने वाला है Aatmnirbhar Option Buying Course का, जिसमें ये सारी चीज़ें मैं डिटेल में डिस्कस करता हूँ, कैसे ट्रेड करना है। स्पेसिफिकली वो ऑप्शन बायर्स के लिए ही बनाया गया है और उसके लिए बनाया गया जिसको ज़ीरो से लेके, मतलब जिसको technical analysis, psychology, money management, capital management सारी चीज़ें सीखनी है, सेटअप सीखने हैं, सब कुछ सीखना है, उसके लिए ये स्पेशल है। मतलब ऑल इन वन जैसा एक प्रोग्राम है। डिटेल्स के लिए वीडियो का एक लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप जाके उसको देख सकते हो। कमेंट सेक्शन में नीचे दिया हुआ है, बाकी एनरोल करने की भी लिंक नीचे दी हुई है, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। बाकी ओपनिंग कहाँ होगी उसके हिसाब से कल जो शॉर्ट्स वीडियो आएगी उसमें मैं अपडेट कर दूंगा, उसको ज़रूर देख लिया करिए। छोटी सी वीडियो रहती है, उसमें ओपनिंग के हिसाब से मैं लेवल्स वगैरह बता देता हूँ। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।